नमस्ते दोस्तों, Lakshmi Veg Kitchen में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं Nimbu Ka Achar बनाने जा रही हूँ। तो आज मैं एक नए तरीके से Nimbu Ka Achar बनाऊंगी। तो आप लोग मेरे वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए कि मैं किस प्रकार से Nimbu Ka Achar बनाने जा रही हूँ। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Nimbu Ka Achar बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बड़े साइज़ का नींबू ले लिया है, जिसे धोकर अच्छे से साफ कर लिया है। दो चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है, काला नमक। यहाँ पर मैंने सतमोला पाउडर बनाया है। तो देखिए, इसी प्रकार से दस पुड़िए सतमोले का गोली को मैंने पाउडर बना लिया है और यहाँ पर मैंने जीरा पाउडर लिया है। तो आइए दोस्तों, नींबू को काट लेते हैं। तो सबसे पहले आगे और पीछे का डंठल हम काट कर निकाल लेते हैं। नींबू हमारा बड़ा है तो इसे हम आठ टुकड़ों में काट लेते हैं। आपको जैसा पसंद हो आप काटिए, हम इसी प्रकार से काटते हैं। तो Nimbu Ka Achar बहुत हेल्दी होता है। तो ये बिना तेल वाला Nimbu Ka Achar है। मैं ज़्यादातर इसी प्रकार से Nimbu Ka Achar बनाती हूँ। तो इसी प्रकार से मैं सभी नींबू को काट लेती हूँ आठ टुकड़ों में। सतमोला डालने से इसका टेस्ट दोगुना हो जाता है। सतमोला खासकर बूढ़े बच्चे सभी को ज़्यादा पसंद है, क्योंकि गैस, कब्ज, जी मचलाना, अफरा आदि में बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो दोस्तों, हमारा सभी नींबू अच्छे से हमने काट लिया है। अब इसमें हम मसाला मिलाते हैं। तो सबसे पहले हम घर का कुटा हुआ लाल मिर्च डाल देते हैं। जीरा पाउडर को भी हमने अच्छे से भूनकर इसका भी पाउडर बना लिया है। तो हम अपने टेस्ट अनुसार जीरा पाउडर डाल रहे हैं। आपको पसंद है तो डालिए, अगर नहीं पसंद है तो ना डालिए। यहाँ पर हम सतमोला पाउडर मिला देते हैं। तो सतमोला को हमने घर पर ही तैयार किया है इसका पाउडर बनाकर। तो इसको भी हम मिला लेते हैं। एक किलो नींबू के लिए दस पुड़िया काफ़ी है दोस्तों। इसको डालने से ज़्यादा अच्छा लगता है Nimbu Ka Achar. अब इसमें हम काला नमक डाल देंगे। जो जो दोस्त मेरे वीडियो को देख रहे हैं वो मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और कैसा लगा है मेरा Nimbu Ka Achar आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो दोस्तों इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर बनाइए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को शेयर करिए। अच्छे से इसको मिक्स कर देते हैं ताकि सभी नींबू में अच्छे से मसाला लग जाए। तो इसी प्रकार से बनाए, बनाते हैं हम Nimbu Ka Achar. हम एक डिब्बा धोकर अच्छे से साफ़ करके रख लिया है। अब इस डिब्बे में हम नींबू के टुकड़े को डाल देते हैं। तो दोस्तों हम इसको पंद्रह दिन के लिए धूप में रखेंगे और अच्छे से खाने लायक ये तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो मेरा कैसा लगा है आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को हमारे लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा दोस्तों। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक बाय बाय दोस्तों।